कि पढ़ लिख कर बेरोजगार युवा घूम रहे हैं बाजारों में, पढ़ लिख कर बेरोजगार युवा घूम रहे हैं बाजारों में, अनपढ़ नेताओं के अनपढ़ बेटे बैठे हैं सरकारों में। एक झारखंड ही ऐसा है जिसमें लिखा हुआ है पूरा भारत का नागरिक फॉर्म भर सकता है, और सभी राज्यों में ऐसा लिखा हुआ है कि भारत का नागरिक और उस राज्य का निवासी फॉर्म भर सकता है। तो राजनेता भी 17 से 18 विधायक सांसद जो हैं वो बाहरी हैं, 17 से 18 सांसद विधायक बाहरी हैं। पब्लिक प्रोसिक्यूटर की जो नियुक्ति थी एक सौ सात, एक सौ सात जिसमें वैकेंसी थी, जिसमें 72 लोगों को बाहर के लोगों का हुआ था, हुआ है अभी कुछ दिन पहले। ब्यूरोक्रेसी में ऊपर से नीचे तक सी और डी के नौकरियों से लेकर सचिव मुख्य सचिव तक के सभी, सभी बाहरी लोग भरे हुए हैं।
60-40 niyojan niti समेत कई मांगों को लेकर एक बार फिर से छात्र आंदोलन करते हुए नजर आएंगे, जिसके तहत आज राजधानी रांची समेत कई जिलों में मशाल जुलूस निकाला जाएगा। उसके साथ साथ 10 यानी कि कल और 11 जून को पूरे झारखंड में बंद का आह्वान किया गया है, जिसको लेकर कई छात्र नेता समर्थन दे रहे हैं। उसी में छात्र नेता मोतीलाल महतो भी शामिल हो गए हैं। उन्होंने इस बंद को अपना समर्थन दिया है और उन्होंने क्या कुछ कहा है आप।
और 9 तारीख को आनी आज मशाल जुलूस का शाम 4 बजे, और 10 और 11 को मशाल जुलूस, मतलब 10 और 11 को जो झारखंड बंदी का आह्वान है उसको झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति ने पूर्ण समर्थन दिया है। तो झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के जितने भी साथी हैं अपने अपने जो प्रखंड मुख्यालय उस मुख्यालय में बढ़ चढ़कर भाग लें, और जो ये आह्वान है, जो 60-40 के नीति के विरुद्ध में जो आह्वान किया गया है, उसका इस आंदोलन को, इस महाआंदोलन को, इस महासंग्राम को, इस महासमर को सफल बनावें, क्योंकि ये आने वाली ये जो लड़ाई है अपने भविष्य के निर्माण के लिए है। अगर ये 60-40 की नीति पास होती है तो झारखंड में ऐसा अतिक्रमण की बाढ़ आएगा कि फिर कुछ नहीं बचेगा, एक तरह से झारखंड फिर से Bihar हो जाएगा। इसका ताज़ा ताज़ी उदाहरण आप देख चुके हैं। पब्लिक प्रोसिक्यूटर की जो नियुक्ति थी एक सौ सात, एक सौ सात जिसमें वैकेंसी थी, जिसमें 72 लोगों को बाहर के लोगों का हुआ था, हुआ है अभी कुछ दिन पहले। अभी टीचर का वैकेंसी 3449 जो वैकेंसी हुआ, जो नियुक्ति हुई, उसमें 11-13 जिला में जो रिजर्व जिला था उसमें तो बच गया, जो ओपन जिले थे उसमें क्या हुआ कि उनासी, सेवेंटी नाइन में से 28 मात्र झारखंडियों का हुआ, बाकी सब बाहरियों का हो गया। इसी तरह से कई उदाहरण भरे पड़े हैं। और यही वैकेंसी जब, अ, 2016 का वैकेंसी ही उसकी नियुक्ति 2018 में जब दी गई थी तो गिरिडीह और गोड्डा में 52 गो इंग्लिश के टीचर के वैकेंसी में 48 गो बाहरियों का हो गया था।
संस्कृत के छप्पन गो टीचर के वैकेंसी में चौवन गो बाहरियों का हो गया था। केमिस्ट्री के सैंतीस गो टीचर के वैकेंसी में छत्तीस गो बाहरियों का हो गया था। वही क्रम, वही सिलसिला अभी तक जारी है। अभी जितनी भी वैकेंसी हुई है, चाहे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में हो, चाहे फिर जल छाजन में हो, चाहे असिस्टेंट इंजीनियर में हो, सभी में 75 से 80 परसेंट बाहर के लोग घुस जा रहे हैं, जबकि 25 परसेंट ऑफिसर के पदों में 75 परसेंट हमारे लिए लोग होना चाहिए, रिजर्व होना चाहिए कि 75 परसेंट यहाँ के बच्चा ही घुसेंगे। अगर 100 सीट निकलेगा तो 75 यहाँ के बच्चों के लिए होना चाहिए ऑफिसर के पद। और सी और डी के नौकरियों में 90 या पंचानवे परसेंट हमारे बच्चों के लिए होना चाहिए। लेकिन जस्ट उल्टा हो रहा है। उसी के विरोध में अगर खतियान आधारित स्थानीय नीति और niyojan niti अगर लागू नहीं होता है तो ये सिलसिला चलती रहेगी, सदियों तक चलती रहेगी, आने वाली पीढ़ियों तक भी चलती रहेगी। और ये सरकार पता नहीं किस मंशा से आई है, किस तरह से आई है और इसको कौन सी सरकारें चला रही है, कौन चला रहा है, हमें समझ में नहीं आ रहा है। जो भी चला रहा है हमें लगता है बाहरी तत्व ही चला रहे हैं, बाहरी लोग ही चला रहे हैं। हमको लगता है कि ये ब्यूरोक्रेसी ही चला रहे हैं। ऐसे भी कहा जाता है कि लोकनीति में निर्माण, लोकनीति यानी लोगों के कल्याण के लिए जो नीतियां बनती है उसे लोकनीति कहते हैं। स्थानीय नीति और niyojan niti भी लोकनीति का हिस्सा है और ये लोकनीति को बनाने में तीन लोगों का महत्वपूर्ण हाथ होता है। एक हाथ होता है ब्यूरोक्रेसी का, दूसरा हाथ होता है पूंजीपति का और तीसरा हाथ होता है राजनेता का। तो यहाँ पर तो राजनेता भी 17 से 18 विधायक सांसद जो हैं वो बाहरी हैं, 17 से 18 सांसद विधायक बाहरी हैं। ब्यूरोक्रेसी में ऊपर से नीचे तक सी और डी के नौकरियों से लेकर सचिव मुख्य सचिव तक के सभी सभी बाहरी लोग भरे हुए हैं। पूंजीपति में भी बीसीसीएल, टाटा, मेदांता ये सारी कंपनियां भरी पड़ी है और इस कंपनियों में जितने भी कामगार मजदूर से लेकर ऊपर तक जितने भी लोग हैं सब के सब बाहरी भरे पड़े हैं पचहत्तर परसेंट। तो झारखंड के हित में कैसे नीतियां बन सकती हैं? पॉसिबल ही नहीं। और इसीलिए हमें लगता है कि ये सारी जो नीतियां वैकेंसियां आ रही हैं जिसमें लिखा हुआ आ रहा है, जैसे आप Bihar का फॉर्म भरते हैं, अभी Bihar में भी टीचर का वैकेंसी निकला है चार पाँच दिन पहले, उसमें लिखा हुआ है भारत का नागरिक और Bihar राज्य का निवासी फॉर्म भरेगा। महाराष्ट्र में भी वही कंडीशन है कि भारत का नागरिक और महाराष्ट्र का निवासी फॉर्म भरेगा। गुजरात में भी वही कंडीशन है कि भारत का नागरिक और गुजरात राज्य का निवासी फॉर्म भरेगा। लेकिन झारखंड का जो वैकेंसी निकला, अभी सभी वैकेंसियों को मैं गिना दे रहा हूँ। आपका लैब असिस्टेंट का निकला, उसमें लिख दिया है पूरा भारत का नागरिक फॉर्म भरेगा। जो झारखंड लैब असिस्टेंट का निकला है उसमें लिख दिया है पूरा झारखंड का नागरिक फॉर्म भर सकता है। पीजीटी टीचर का वैकेंसी निकला झारखंड में अभी, जिसका फॉर्म भरा रहा है, उसमें भी लिख दिया पूरा भारत का नागरिक फॉर्म भर सकता है। उत्पाद सिपाही का वैकेंसी निकला, उसमें भी लिखा हुआ पूरा भारत का नागरिक फॉर्म भर सकता है। अभी जो सचिवालय का आया उसमें भी लिखा है पूरा भारत का नागरिक फॉर्म भर सकता है।
एक झारखंड ही ऐसा है जिसमें लिखा हुआ है पूरा भारत का नागरिक फॉर्म भर सकता है और सभी राज्यों में ऐसा लिखा हुआ है कि भारत का नागरिक और उस राज्य का निवासी फॉर्म भर सकता है। लेकिन झारखंड राज्य का निवासी कैसे होगा? झारखंड का निवासी तभी होगा जब झारखंडियों को परिभाषित किया जाएगा। और झारखंडियों को परिभाषित करने के लिए आधार क्या होगा? तो उसका आधार एकमात्र होगा सर्वे सेटलमेंट, भूमि संबंधी दस्तावेज, भाषा और संस्कृति। इसी आधार पर पहले झारखंडी को परिभाषित करना पड़ेगा कि झारखंडी है कौन। जब झारखंडी परिभाषित हो जाएगा उसी दिन से उस तरह से स्थानीय निर्गत होगा और तभी लिखाएगा कि भारत का नागरिक और झारखंड राज्य का निवासी फॉर्म भर सकता है। इसीलिए जितने भी साथी हैं, जितने भी इस महासंग्राम, इस महासमर में भाग ले रहे हैं, सभी साथी से यही निवेदन है कि जल्द से जल्द इस सरकार को घुटने टेकने पर मजबूर किया जाए कि पहले झारखंडी को परिभाषित करे कि झारखंडी है कौन और उसी आधार पर खतियान आधारित स्थानीय नीति और niyojan niti लागू करे। यही हमारी मांग है, यही मांगे पूर्ण होनी चाहिए। एक अंतिम बात यह है कि पढ़ लिख कर बेरोजगार युवा घूम रहे हैं बाजारों में, पढ़ लिख कर बेरोजगार युवा घूम रहे हैं बाजारों में, अनपढ़ नेताओं के अनपढ़ बेटे बैठे हैं सरकारों में, अनपढ़ नेताओं के अनपढ़ बेटे बैठे हैं सरकारों में। मैं इसलिए ये बातें कह रहा हूँ, ये बातें मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर ये लोग पढ़े लिखे होते, ये लोग जानकार होते, अगर समझदार होते, तो अब मेरे जैसा एक छात्र, एक एक आम मामूली सा छात्र जब 18 राज्यों के niyojan niti को पढ़ सकते हैं तो इनके पास तो सचिव है, मुख्य सचिव है, आईएएस है, आईपीएस है, कार्मिक विभाग है, सारा डिपार्टमेंट इनके पास, तो इनके पास क्या वो niyojan niti नहीं है इन राज्यों का niyojan niti, जिन्होंने ये नहीं पढ़ सकते कि उसमें क्या लिखा हुआ है और कैसे वहाँ के झारखंडियों को, वहाँ के राज्य को परिभाषित किया है, वहाँ के राज्यवासियों को कैसे आइडेंटिफाई किया है। जब मैं एक कॉमन छात्र में जब पढ़ सकता है, पढ़ सकते हैं अठारह राज्यों के niyojan niti को, तो ये लोग भी पढ़ सकते हैं और पढ़ के ये बता सकते थे मुख्यमंत्री को कि ऐसे नहीं चलेगा, सब जगह खतियान आधारित स्थानीय नीति niyojan niti लागू है तो झारखंड में भी होना चाहिए। हमारे साथ साथ छत्तीसगढ़ अलग हुआ, हमारे साथ साथ उत्तराखंड अलग हुआ। छत्तीसगढ़ ने अपने आप को आइडेंटिफाई किया कि छत्तीसगढ़ की निवासी कौन है, उत्तराखंड ने अपने आप को आइडेंटिफाई किया, परिभाषित किया कि उत्तराखंड के निवासी कौन है। तो फिर झारखंड में क्यों नहीं हो सकता? क्यों बिना आइडेंटिफाई किए हुए, बिना झारखंडियों को परिभाषित किए हुए क्यों वैकेंसी ली जा रही है? आज अगर इस तरह से अगर नियुक्ति ली जाती है तो आने वाले समय में साठ मतलब साठ चालीस के जो पॉलिसी है उसमें अगर निकलती सौ सीट तो चालीस बाहरियों का ले जाएगा। अब तो कुछ लोग ये भी सवाल करेंगे, यानी साठ में चालीस बाहरी यानी सौ में चालीस ले गए, यानी दस हज़ार में चार हज़ार बाहरी ले गए, दस हज़ार वैकेंसी में, यानी एक लाख वैकेंसी निकलता है तो चालीस हज़ार बाहरी लोग घुस जाएंगे। अब कुछ लोग सवाल उठाएंगे कि जनरल में केवल बाहरी लोग ही थोड़े घुसेंगे, झारखंड के लोग भी घुसेंगे। हाँ भाई, बात तो सही कह रहे हैं आप, लेकिन जनरल के कितना सीटों में झारखंडी फाइट करते हो तो आपको पता ही है, और नहीं तो आप उदाहरण तो हम दे ही दिए, उदाहरण देख लीजिए आप। जनरल के जितने सीटें हैं, चाहे पब्लिक प्रोसिक्यूटर की जो नियुक्ति हुई, चाहे चल छाजन की नियुक्ति हुई, चाहे असिस्टेंट इंजीनियर की जो नियुक्ति हुई, चाहे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में जो नियुक्ति हुई, या फिर फॉरेंसिक लैब में जो नियुक्ति हुई, उसमें आप देख लीजिए कि जनरल के सीटों में कितना झारखंडी फाइट किया है, एक या दो। उसका उठा उदाहरण आप 2018 का वैकेंसी तो बता रहे हैं, अभी 2016 का वैकेंसी ही अभी का नियुक्ति दिया ना, उसी में जनरल के सीटों में जाके देख लीजिए कि कितना झारखंडी फाइट किया है। सब के सब सीटों में, जनरल सीटों में बाहरी लोग फाइट कर ले रहे हैं। तो उन सीटों को रिजर्व झारखंडी जब तक परिभाषित करके आइडेंटिफाई करके रिजर्व नहीं करेगा तब तक बाहरी घुसते रहेंगे, बाहरियों का अतिक्रमण होता रहेगा और इसी तरह से हम शोषण का, जुल्म का शिकार होते रहेंगे। क्योंकि चाणक्य की बात है कि बाहरी बाहरी जो है, बाहरी विदेशी माओं से उत्पन्न बेटे कभी भी उस राज्य या उस देश के विकास के बारे में नहीं सोच सकते, उस राज्य और उस देश से कभी उसका प्रेम नहीं हो सकता। तो ये बाहर के लोग हैं, कभी भी झारखंडियों के विकास और झारखंड का विकास होने का होने नहीं देंगे। ये आप देख ही रहे हैं झारखंड का कौन सा ऐसा क्षेत्र है जहां शोषण नहीं हो रहा है, जहां जुल्म नहीं हो रहा है, जहां अत्याचार नहीं हो रहा है। चाहे थाना हो, चाहे बीडीओ ऑफिस हो, चाहे डीसी ऑफिस हो, चाहे एसपी ऑफिस हो, सब जगह उसी तरह से अतिक्रमण हो रहा है, उसी तरह से जुल्म हो रहा है, उसी तरह से शोषण हो रहा है। और सचिवालय सचिवालय सरकार का रीढ़ का हड्डी होता है। और अगर सचिवालय में अगर साठ चालीस की नीति के तहत अगर 2000 वैकेंसी में अगर 800 600 अगर बाहरी लोग घुस जाते हैं तो समझिए झारखंड का क्या स्थिति होगा। अभी तो खाली है तो चलिए ठीक है, ये लोग अगर भर गए तो बासठ साल बाद रिटायर करेंगे। बासठ साल में यहीं जमीन लेंगे, यहीं घर बसेंगे, यहीं फिर उसका बाल बच्चा होगा, फिर वो भी आरक्षण का दावा करेंगे कि हम भी झारखंडी हैं। जैसे झारखंडी बाबा जी के झारखंड जैसे बाबा जी का ढाबा हो, जो आया उसी का झारखंड। ये नहीं चलना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। इसीलिए इस महासंग्राम में भाग लीजिए और साठ चालीस की नीति को खुलकर विरोध कीजिए और खतियान आधारित स्थानीय नीति और niyojan niti का मांग कीजिए।